जय श्री राम। बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं वर्ष दो हज़ार अठारह के लिए राशि तुला के जातक के लिए। कैसा रहेगा आपका दो हज़ार अठारह, आइए हम लोग इस पर चर्चा प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले मेरी भगवान से प्रार्थना है कि आपका दो हज़ार अठारह बहुत ही बेहतर रहे, खुशियों से भरपूर रहे। लेकिन क्या कहती हैं ज्योतिषीय गणनाएं? अगर हम बात करें स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कि आपका दो हज़ार अठारह कैसा रहेगा, तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका दो हज़ार अठारह बहुत बेहतर रहेगा। शरीर में स्फूर्ति रहेगी, मन में प्रसन्नता रहेगा, अच्छी चीज़ें रहेंगी। धन के अकॉर्डिंग अगर देखते हैं और परिवार के स्तर से देखते हैं तो दो हज़ार अठारह आपके लिए संतोषजनक रहेगा। ना ही परिस्थितियां बहुत ज़्यादा बेहतर होंगी और ना ही परिस्थिति खराब होंगी। जिस प्रकार चल रहा है वैसी परिस्थिति आपके लिए दो हज़ार अठारह में रहने वाली है। अगर हम बात करें यहाँ पर विद्या अध्ययन को लेकर के, विद्या अध्ययन को लेकर के परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं। पढ़ाई में अच्छे से मन लगेगा, पढ़ाई में अच्छी सफलताएं प्राप्त होंगी। यदि पढ़ाई से संबंधित कोई विदेश यात्रा इत्यादि भी करना चाहते हैं तो भी आपको निश्चित रूप से उसमें अच्छी सफलता प्राप्त होने वाली है। भाग्य के दृष्टिकोण से बात करें, भाग्य पूरी तरह आपके साथ रहेगा, लक काम करेगा तो सफलता जल्दी प्राप्त होगी। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण होता है एक व्यक्ति के लिए कि उसकी नौकरी अच्छी रहे और उसका व्यवसाय अच्छा रहे। हर व्यक्ति यही सोच करके आता है और आने वाले वर्ष में इसी चीज़ के लिए प्रयास भी करता है कि मेरे नए वर्ष में मेरी नौकरी अच्छी तरह चलता रहे, यदि मैं कोई व्यापार कर रहा हूं तो मेरा व्यापार भी बहुत अच्छी तरीके से चलता रहे। और वही दो चीज़ें इस वर्ष आपको पीड़ा देने वाली हैं। इस वर्ष आपको इन्हीं चीज़ों पर ध्यान रखना होगा। नौकरी के लिए दो हज़ार अठारह राशि तुला के जातक के लिए बहुत अच्छी परिस्थितियां नहीं लाने वाला है। नौकरी में आपको समय से अधिक रोका जाएगा। जो नौकरी आपकी बहुत अच्छे से चल रही थी उन नौकरी में दिक्कतें उत्पन्न होने वाली हैं। यदि आप नौकरी नहीं कर रहे हैं और दो हज़ार अठारह में ये उम्मीद लगा करके बैठे हैं कि मुझे नौकरी जल्दी प्राप्त होगी, तो जो चीज़ें दो दिन में होने वाली हैं वो कार्य आपका चार दिन में होगा। नौकरी मिलेगी, नौकरी छूटेगी, नौकरी मिलेगी, नौकरी छूटेगी। ये परिस्थितियां दो हज़ार अठारह में आपको निश्चित रूप से देखनी पड़ेंगी। यदि आप बिजनेस कर रहे हैं तो भी आपको सावधानी रखने की आवश्यकता है। सावधानी किस प्रकार की? व्यापार में जब तक कार्य पूरी तरीके से हो ना जाए तब तक उस कार्य पर ढिलाई नहीं बरतिएगा। दशम भाव में गोचर कर रहा राहु निश्चित रूप से बनते हुए कार्यों में अंतिम समय में जाकर के विघ्न उत्पन्न करेगा और कार्य शायद आपके बिगड़ जाएंगे। इस कारण से आपको इस चीज़ पर विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। अगर आप प्रॉपर्टी से रिलेटेड व्यवसाय कर रहे हैं या कोई प्रॉपर्टी इत्यादि दो हज़ार अठारह में खरीदना चाहते हैं तो सबसे पहले तो यदि प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो आपको वहां बहुत सारी रुकावटों का सामना करना पड़ेगा, बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन अगर खरीद भी रहे हैं तो पेपर इत्यादि बहुत ध्यान से देखें, प्रॉपर्टी में आपको धोखा मिलने का उम्मीद है। पहले से स्वास्थ्य खराब चल रहा है, दवाइयाँ ले रहे हैं तो दो हज़ार अठारह में जो दवाइयाँ लें उसको सावधानी पूर्वक देखें, ध्यान से दवाई लें कि दवाई दो हज़ार अठारह में आपके शरीर को कम काम करेगी। कहीं ना कहीं दो हज़ार अठारह आपके जो हृदय की कामना है उसको पूर्ण होने में अवरोध उत्पन्न करेगा। लेकिन हमें इन सारी चीज़ों को दूर करना है। कैसे दूर करेंगे हम इन सारी चीज़ों को? मैं आपको एक बहुत सुंदर उपाय बता रहा हूं जो आपके लिए रामबाण की तरह, अमृत की तरह कार्य करने वाला है। आपको दो हज़ार अठारह में श्री Ram Charit Manas के सुंदरकांड का सबसे पहली चौपाई है सुंदरकांड की, उसका रोज पाठ करना है, अपने जीवन में एक मंत्र की तरह धारण करना है। चौपाई है, जामवंत के बचन सुहाए, सुनि हनुमंत हृदय अति भाए। प्रतिदिन घर से निकलते हुए, चाहे गाड़ी में करें या घर में बैठकर करें, पांच बार करके जाइएगा, बहुत अच्छे से दो हज़ार अठारह व्यतीत होगा, जीवन सुख समृद्धियों से परिपूर्ण रहेगा। जय श्री राम।